हेलो डॉक्टर।
दौड़ती भागती जिंदगी में रखिए अपनी सेहत का ख्याल। बीमारियों की असल जड़ से उनके उपचार तक। जानिए विशेषज्ञों की राय के साथ अपनी बीमारियों का सही उपचार।
हेलो डॉक्टर।
नमस्कार। हेलो डॉक्टर लाइव कार्यक्रम की इस कड़ी में आप सभी दर्शकों का एक बार पुनः स्वागत है। प्रिय दर्शकों, आज इस कार्यक्रम के माध्यम से हम चर्चा करेंगे निमोनिया के लक्षणों की, कारणों की एवं उसके उपचार के बारे में, और इसी विषय पर चर्चा और उसके समाधान को लेकर आज हमारे बीच सादर आमंत्रित हुए हैं इंदिरा गांधी आयुर्विज्ञान विद्यालय एवं चिकित्सालय के पल्मोनरी मेडिसिन विभाग में बतौर विभागाध्यक्ष पद पर कार्यरत प्रोफेसर मलय सरकार जी। डॉक्टर सरकार जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस कार्यक्रम में।
नमस्कार।
निमोनिया चूंकि अब सर्दी का जो ये मौसम जो आ गया हुआ है और इसमें अगर अक्सर देखा जाए तो कितनी श्वास रोग संबंधित जो समस्याएं हैं उभर कर सामने आ रही हैं, तो हमने ये समझा कि क्यों ना ये जो निमोनिया बहुत ही महत्वपूर्ण जो आज का हमारा विषय है, इस पर आपसे महत्वपूर्ण जानकारी ग्रहण करें। तो सबसे पहला हम प्रश्न आपसे ये करना चाहेंगे कि ये जो निमोनिया है ये क्या चीज़ है?
न्यूमोनिया बेसिकली लंग की इन्फ्लामेशन होते, आपको पता ही है हमारी दो लंग्स है, तो इसमें इन्फ्लामेशन होते जहाँ सांस नाली जिसमें oxygen carbon dioxide gas exchange होते हैं हमारी लंग के अंदर एल्वियोलाई, इसमें सूजिश हो जाते। कभी कभी ये सूजिश सांस नाली के अंदर भी आ जाते, तब हम उसको ब्रोंकोनिमोनिया बोलते। और जब एक लंग की एक लोब इन्वॉल्व होते उसको हम लोअर निमोनिया बोलते। तो बेसिकली ये लंग की इन्फ्लामेशन होते जिसको हम हिंदी में सूजिश बोलते।
जी, निमोनिया एक बहुत ही ग्रॉस टर्म है। जब भी निमोनिया बात करते हैं तो उसकी जब हम इन्वेस्टिगेशन बड़ी बारीकी से करते हैं तो कई बार अक्सर देखा जाता है कि निमोनिया के कई कारण होते हैं, जैसे कि कोई बैक्टीरिया है या कोई वायरस है या कोई फंगस है। हॉस्पिटल एक्वायर्ड निमोनिया आप कहते हैं, कम्युनिटी एक्वायर्ड निमोनिया कहते हैं। और जिस तरह से पीछे जो कोविड 2019 में कोविड आया था तो उसने भी निमोनिया ही कॉज किया था और उसके बाद ना जाने कितनी मासूम जिंदगियों को मौत के घाट उतरना पड़ा। तो चलिए एक एक करके हम बात करते हैं। सर्दियों के मौसम में जो निमोनिया अक्सर देखा जाता है कम्युनिटी में, तो वो क्या वायरस उसका कॉज रहता है प्रमुख, या बैक्टीरिया या कोई और कारण रहता है?
निमोनिया की बहुत सारी और माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते, वायरस से भी होते, बैक्टीरिया से भी होते, कुछ एटिपिकल बैक्टीरिया होते जो नॉर्मल जो बैक्टीरिया से निमोनिया होते उससे स्लाइटली डिफरेंट होते, और भी अदर कॉज होते हैं। हमारी देश में टीबी एंडेमिक है तो टीबी से भी निमोनिया हो सकता है। तो विंटर में यूजुअली ज़्यादा मिलते, वायरल निमोनिया भी ज़्यादा होते, उसकी बहुत सारी रीज़न है। हम विंटर में जैसा घर के अंदर एक इकट्ठा रहते तो उससे वायरस इन्फेक्शन स्प्रेड होने की चांस ज़्यादा होते।
जी।
ठंड में माइक्रोब्स की एनवायरनमेंट में स्टेबिलिटी ज़्यादा होते, पॉल्यूशन भी एक रीज़न होते इन्फेक्शन में, एलर्जी में। तो ये सारी कुछ रीज़न है जिस वजह से विंटर की टाइम इन्फेक्शन ज़्यादा दिखाई देते।
जी। तो अगर निमोनिया के हम लक्षणों की बात करें तो वो उसकी उग्रता जो उसकी सिविरिटी है वो भी डिपेंड करती है कि उसका इटोलॉजिकल जो एजेंट है वो क्या चीज़ है। तो चलिए बात करते हैं आपकी विषाणु जनित वायरल निमोनिया के बारे में। अक्सर देखा गया कि आजकल जैसे सर्दी जुकाम बुखार जैसा मौसम, ये ठंडा जो मौसम है ये इसको प्रेसिपिटेट कर रहा है और ये जुकाम जैसे लक्षण हैं जो कई बार दो चार दिनों में ठीक हो रहे हैं, पर कई लोगों में ये जो खांसी की उग्रता है और जो सिविरिटी है या ड्यूरेशन है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। कईयों में उग्रता बड़ी सीवियर है और कईयों में इसके लक्षण जो प्रोलॉन्ग्ड, कई बार एक हफ्ते से लेकर ज़्यादा हफ्ते तक। तो वो क्या लक्षण हो सकते हैं कि जब अभी आपको भांपना है कि कहीं आपको निमोनिया तो नहीं हो रहा, तो निमोनिया के ऐसे वो प्रमुख लक्षण जो वायरल डिजीज में क्या हो सकते हैं?
आपने वायरल की बहुत इंपॉर्टेंट बात किया, तो इस पॉइंट में हम बताना चाहते जे रिसेंटली हम जो पेशेंट जो हमारे पास आ रहे उनमें ज़्यादा पेशेंट कंप्लेन कर रहे थे बहुत दिनों से खांसी हो रहा है, तीन हफ्ता चार हफ्ता, खांसी बहुत सीवियर भी हो रहा है। तो पहले जो वायरल इन्फेक्शन होते थे उससे प्री कोविड एरा बता रहा हूँ, उससे अभी जो वायरल इन्फेक्शन हो रहा है काफ़ी चेंज दिखाई दे रहा है। एंड इसके पीछे स्टडी भी है। अभी मैं आपको एक स्टडी कोट कर रहा हूँ जो journal of American Medical Association JAMA में आया था।
जी।
तो उसमें देखा गया जो वायरल फीवर कोविड के पहले होते थे, अभी जो वायरल फीवर हो हो रहा है उसकी सीवियरिटी बहुत गुना ज़्यादा है। तो एक तो ये इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जो कोविड की बात हमें चेंज मिला है। वायरस भी, वायरल फीवर यूजुअली आपको अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक जो हम नाक से काउंट करते, ट्रैकिया, इसमें इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा होते फेरिंग्स, बट ओकेजनली ये लंग में भी निमोनिया कर सकता है, सीवियर भी होते। कुछ एज ग्रुप में इन निमोनिया वायरस वायरल फीवर से सीवियर होते, जैसा पेशेंट को हार्ट डिजीज है इसमें सीवियर होने के चांस ज़्यादा होते। पेशेंट को एल्डरली पेशेंट एज ज़्यादा है, इसमें बॉडी इम्यूनिटी कम हो जाते, तो इस कैटेगरी ग्रुप में वायरल निमोनिया होगा तो उसकी सीवियरिटी ज़्यादा होते।
जी।
अदरवाइज लक्षण से डिफ्रेंशिएट करना समटाइम डिफिकल्ट होते। यूजुअली अपर रेस्पिरेटरी सिम्टम ज़्यादा होते, जैसा running nose, sore throat, स्नीजिंग ये सब ज़्यादा होते, बट निमोनिया होगा तो डिफ्रेंशिएट करना उस टाइम थोड़ा सा डिफिकल्ट है सिम्टम की बेसिस में ही।
जी डॉक्टर सरकार जी, जिस तरह का आज हमारा कार्यक्रम निमोनिया के लक्षण, कारण एवं उपचार है, तो आप जैसे बता रहे हैं कि जो हार्ट पेशेंट्स हैं, जो डायबिटिक हैं, एक्सट्रीम एज है, बच्चे हैं या एडवांस एज है, आप बोल रहे हैं कि जैसे वृद्ध ओल्ड एज में, और साथ में जैसे प्रेग्नेंट वुमेन्स है या कोई स्मोकर है या कोई अल्कोहलिक्स हैं, तो आप बोल रहे हैं कि इसमें उसकी सीवियरिटी जो है वायरल निमोनिया की ज़्यादा हो सकती है। तो आज हम जैसे हम लक्षणों की बात हम कर रहे हैं और साथ में हम ट्रीटमेंट भी आपसे चाहेंगे, तो क्यों ना हम इस बारे में भी आपसे जानकारी लेना ज़रूरी समझते हैं कि अगर हम एज अ प्रिकॉशन इन सभी पेशेंट जो आपने ये जो सारे ग्रुप्स बताए हैं, अगर इनकी सीवियरिटी को कम करना हो किसी कारणवश, तो ऐसा वो क्या-क्या चीज़ करनी चाहिए या ऐसे क्या पैरामीटर्स हैं या प्रिकॉशनरी तौर पे ऐसी कोई मेडिसिन लेनी चाहिए या कोई वैक्सीन का भी रोल है?
प्रिवेंशन सिर्फ वैक्सीन नहीं है, वैक्सीन छोड़ के बहुत कुछ चीज़ होते। तो कोई भी न्यूमोनिया देखा गया जो स्मोकर में ज़्यादा होते। स्मोकर में क्या होता है, हमारी सांस नाली में सीलिया बोलते, जो जो कोई भी फॉरेन ऑब्जेक्ट अंदर जाते वो उसको ट्रैप करके बाहर की तरफ फेंक देते, उससे हमें बॉडी को बचाते, एक डिफेंस सिस्टम है।
जी।
तो ये सीलिया को स्मोकिंग स्मोक पार्टिकल डैमेज कर देते, इसलिए स्मोकर में निमोनिया ज़्यादा होते, फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होते। सिमिलरली इवन स्मोकर में निमोनिया होगा तो उससे मोर्टेलिटी भी ज़्यादा होते। सिमिलरली पॉल्यूशन, पॉल्यूशन की भी लंग डिफेंस को डिस्टर्ब करने की काफ़ी क्षमता है। तो पॉल्यूशन हमें प्रिवेंट करना चाहिए, स्मोकर है तो उसको बंद करने की कोशिश करना चाहिए।
स्मोकिंग। जी।
पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है तो हमें अवॉइड करना चाहिए एज फार एज पॉसिबल, जब हम बाहर ना जाए, कोई ज़रूरी काम ना हो तो। Then N ninety five mask पड़े। सेकेंड अल्कोहल, अल्कोहल भी हमारी बॉडी की एक तो अल्कोहल से क्या होते हैं ना, काफ रिफ्लेक्स जो हमारी डिफेंस सिस्टम है उसको सप्रेस्ड कर देते। और सेकेंडली जो सेल है बॉडी में जो निमोनिया की अगेंस्ट में प्रोटेक्ट करते, न्यूट्रोफिल मैक्रोफाज, उस उस सेल में भी फंक्शन नहीं कर पाते, तो इस वजह से अल्कोहल में होते, तो अल्कोहल हमें अवॉइड करना चाहिए strictly.
Ji.
Then close contact with in, हमें पता है कि इनको वायरल इन्फेक्शन है तो हमें अवॉइड करना चाहिए। अगर हमें डायबिटीज़ है, अनकंट्रोल है, तो हमें ऐसा पेशेंट से थोड़ा सा कनेक्ट डिस्टेंस मेंटेन करना है। हैंड हाइजीन कोविड टाइम्स में भी बहुत इंपॉर्टेंट था, अभी भी इम्पॉर्टेंट है हैंड हाइजीन। ये सारी ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से स्प्रेड होते हैं, फिर हम हाथ से भी स्प्रेड हो सकता है कॉन्टैक्ट से, तो हैंड हाइजीन बहुत इंपॉर्टेंट है। हेल्दी डाइट बॉडी इम्यूनिटी की बढ़ाने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। देन आपको वैक्सीन की रोल आपने बोला, वैक्सीन बहुत इंपॉर्टेंट है। इन्फ्लुएंजा वैक्सीन हम इनएक्टिवेटेड इन्फ्लुएंजा वैक्सीन एडवाइस करते हैं अक्टूबर नवंबर महीना में। हमारे पास जो पेशेंट होते हैं, हम पल्मोनरी फिजिशियन है तो हमारे पास आते हैं chronic lung disease like asthma, CO con COPD, interstitial lung disease, uncontrolled diabetes और अदर कंडीशन जो बॉडी की इम्यूनिटी कम करते हैं, उसमें हम इन्फ्लुएंजा वैक्सीन हर साल लगाते।
जी जी। अब आप इन्फ्लुएंजा वैक्सीन की अगर हम बात कर रहे हैं तो इन्फ्लुएंजा वैक्सीन जिस तरह से हमारा यहाँ हिमाचल प्रदेश में जो सर्दियाँ हैं वो अक्सर सितंबर के बाद सर्द मौसम शुरू हो जाता है, तो अगर किसी को इन्फ्लुएंजा वैक्सीन लगानी है और वो इस ग्रुप में अगर आपको लगता है कि इस ग्रुप के अंडर वो आ रहे हैं, तो कौन सा वो बेस्ट सीजन है या वो कौन सा बेस्ट मंथ है कि जब आपको इन्फ्लुएंजा वैक्सीन लगानी और उसको कहाँ लगाना है?
मैंने ग्रुप बोला, बट इस ग्रुप के बाहर भी बहुत लार्ज पॉपुलेशन है मेडिसिन एंड अदर फील्ड में जिसमें बॉडी इम्यूनिटी कम होते जिसमें लगाना चाहिए। Even normal healthy person, health care worker, हम इतने पेशेंट की कांटेक्ट में आते हैं, हमें भी लगाना चाहिए।
जी
जो सीजन है, बेस्ट सीजन है अक्टूबर नवंबर। ये अगर हमें लगाना चाहिए तो अक्टूबर नवंबर में लगाना चाहिए।
जी।
ये वैक्सीन हर साल लगाना ज़रूरी है, बिकॉज आपको पता है जो इन्फ्लुएंजा की एंटीजेनिक ड्रिफ्ट होते हैं, एंटीजेनिक चेंज हो जाते, फिर बॉडी में उस जो पुराना वैक्सीन है उसकी इफेक्ट धीरे धीरे चला जाते। तो हमें हर साल न्यू न्यू स्ट्रेन आते तो उस टाइम हमें वैक्सीन लगाना चाहिए इन्फ्लुएंजा।
तो कोई भी अगर आपको वैक्सीन के बारे में जानकारी है तो डॉक्टरी सलाह ले लें या परामर्श ले लें। और अगर आपको रिकमेंडेड है, जैसे आप हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं या कोई आपका ऐसा काम है जहां की आप बहुत ओवर क्राउडिंग वाली जगह में रह रहे हैं और साथ में किसी कारणवश आपकी इम्यूनिटी डिप्रेस्ड है, तो आप डॉक्टरी परामर्श से ये वैक्सीन रिकमेंड कर की जा सकती है और आप लगा सकते हैं उसे।
बिल्कुल, विदाउट डॉक्टर्स एडवाइस कोई भी चीज़ नहीं लेना चाहिए, डॉक्टर से एडवाइस लेके ही लगाना चाहिए।
डॉक्टर सरकार जी, एक तो आपने बताया इन्फ्लुएंजा वैक्सीन और दूसरी वैक्सीन आप रिकमेंड करते हैं न्यूमोकोकल वैक्सीन।
यस,
तो न्यूमोकोकल वैक्सीन कब लगानी चाहिए और क्या इसको भी आप इन्फ्लुएंजा वैक्सीन के साथ लगा सकते हैं या नहीं?
आ, बिल्कुल लगा सकता है, इसमें कोई मना नहीं है। दोनों वैक्सीन एक दिन भी, भी लगा सकता है, बट हम यूजुअली ना अवॉइड करते, गैप रखते। उसकी रीज़न यही है जो अगर रिएक्शन हुआ तो एटलीस्ट पता लगेंगे जो किस वैक्सीन से हुआ।
जी
तो अदरवाइज साइंटिफिकली कोई रीज़न नहीं है, आप दोनों को लगा नहीं सकते हो। एक वैक्सीन है इनएक्टिवेटेड वैक्सीन, दूसरा वैक्सीन है पॉलीसेकेराइड वैक्सीन, तो साइंटिफिकली उसमें कोई इंटरेक्शन नहीं है, राइट, तो आप लगा सकता हो।
जी
न्यूमोकोकल वैक्सीन दो टाइप की होते हैं, एक कॉन्जुगेट वैक्सीन होते, उसको बोलते न्यूमोकोकल थर्टीन वैक्सीन होते, एंड सेकेंड वैक्सीन जो होते पॉलीसेकेराइड वैक्सीन होते, ट्वेंटी थ्री होते।
जी।
हम जो हमारी गाइडलाइन है, नेशनल गाइडलाइन और इंटरनेशनल गाइडलाइन, सब रिकमेंड करते पहले आप थर्टीन लगाओ, उसकी बाद ट्वेंटी थ्री लगाओ, उससे ट्वेंटी थ्री की बॉडी में इम्यूनोजेनेसिटी बेटर होगा।
उसके तुरंत बाद लगाना है या कुछ एक हफ्तों या महीनों बाद लगाना है?
नहीं जी, ये ये डिपेंड करते हैं एज कट ऑफ के ऊपर। अगर 65 से नीचे है पेशेंट को कोई अंडरलाइंग कंडीशन है जैसा chronic lung kidney liver disease और chronic disease even neurological chronic disease patient को एस्प्लेनिया स्प्लेनेक्टोमी हुआ किसी वजह से पेशेंट को कॉकलियर ट्रांसप्लांट है, इसमें आपको यूजुअली कॉकलियर ट्रांसप्लांट स्प्लेनेक्टोमी में पहले 13 लगाए, उसकी एटलीस्ट एट वीक्स बाद 23 लगाए और 65 के ऊपर गैप एक साल रखना चाहिए।
जी।
तो बट हमें याद रखना चाहिए पहले 13 होना चाहिए, उसकी बाद 23 होना चाहिए। और 23 वैक्सीन को बार बार रिपीट नहीं करना है। यूजुअली फाइव टू सेवन years बाद उसको आप रिपीट कर सकता हो, बट बार बार रिपीट करने में क्या होते बॉडी की इम्यूनिटी को इम्यूनोजेनिसिटी कम हो जाते है, ये हमें याद रखना चाहिए।
जी। जी, तो निमोनिया से आप बिल्कुल भी ना डरें, निमोनिया की भरपूर जानकारी रखें और जिस तरह से आपने बताया कि जो भी रिस्क ग्रुप्स हैं उनको खास तौर पर अपना शरीर का ध्यान रखें, अपनी डाइट का ध्यान रखें और साथ ही में कोई मदिरा पान या कोई स्मोकर है तो वो अपनी वो जो आदत है, बुरी आदत है, उसके त्यागे और साथ ही में अच्छा पौष्टिक आहार रखेगा और साथ में मानसिक तनाव से दूर रहेंगे और वैक्सीन अगर आपको रिकमेंड की जाती है उसको टाइम से लगाएंगे तो आप घातक निमोनिया की कॉम्प्लिकेशन से अपने आप को बचा सकते हैं।
हम एक चीज़ बताना चाहते हैं, एक्चुअली एल्डरली पेशेंट में ज़्यादा निमोकॉक निमोनियल डिजीज़ ज़्यादा होते हैं। अगर आपको इंसिडेंस बताए 60 इयर्स के ऊपर होते 31.3 परसेंट को निमोनिया होते एंड ट्वेंटी फोर्टी फोर से 60 तक ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन परसेंट और 18 टू 44 होते ट्वेल्व पॉइंट नाइन परसेंट। तो आप इससे पता लग रहा है जो एल्डरली में ज़्यादा होते, तो एल्डरली पॉपुलेशन में इवन हेल्दी में भी हम लगा सकते हैं, बट अगर अनकंट्रोल डायबिटीज़ है, chronic lung liver kidney disease है, सी एन एस डिजीज़ है, निमोनिया डेफ की वैक्सीन डेफिनेटली लगाना चाहिए डॉक्टर की एडवाइस की बाद ही।
जी, तो प्रोफेसर सरकार जी, लगभग 20 वर्षों से ज़्यादा का जो अंतराल है, जो आपकी, आपका सफ़र है, वो बहुत ही सराहनीय है और आपने बहुत ज़्यादा रिसर्च नेशनल और इंटरनेशनल स्तर पे भी आप ख्याति प्राप्त की है, आपने बहुत काम किया है आपने पल्मोनरी मेडिसिन में, आप बधाई के पात्र हैं। आपसे एक चीज़ और जानना हम ज़रूर समझेंगे कि बच्चों में अगर हम बात करें तो बच्चों में जो निमोनिया बड़ा कॉमन है और ख़ास तौर पे जैसे हम वायरल विषाणु जनित या बैक्टीरिया की हम बात कर रहे हैं, तो बच्चों में किस तरह का निमोनिया ज़्यादा हो सकता है? और कई बार गांव में ये भ्रांति भी रहती है कि इसे डबल निमोनिया हो गया, इसे पहले भी निमोनिया हुआ और बाद में भी निमोनिया हो गया, तो इस जो ये कंफ्यूजन है इसको आप कैसे क्लियर करते हैं, कैसे देखते हैं इसे?
आ, मैं पेडियाट्रिशियन तो नहीं हूँ, बट आपको बता सकता है जब बच्चों में रेस्पिरेटरी सिंसिटियल वायरस इसकी इन्फेक्शन ज़्यादा होते, बड़े में क्या नहीं होते। एक मिसकॉन्सेप्शन था जे आर एस वी इन्फेक्शन ये ये वाले वायरस बड़े में कम होते, बट अभी जो जितने स्टडी आ रहे ये वाले वायरल इन्फेक्शन बड़े में भी होते। सेकेंडली आपको अपने बच्चों की टीपी क्या पूछा आपने एग्जैक्टली?
डबल निमोनिया, कईयों के गाँव में कहते हैं कि इसको डबल निमोनिया हो गया।
ओके, निमो एक्चुअली <laughs> वो तो पता नहीं, बट निमोनिया लंग में मल्टीपल लोब्स में हो सकता है, दो लोब में हो सकता है, तीन लोब में, बायलैटरल हो सकता है, तो उसको हम मल्टी लोबर निमोनिया बोलते हैं। तो हो सकता है जो पहले ज़माना में एक बार निमोनिया हुआ, दूसरा बार होते तो तब शायद डबल न्यूमोनिया बोलते, बट हम मेडिकल टर्म में जो बताते जो मल्टीपल लोब जब इन्वॉल्व होते हैं लंग में, हमें राइट साइड में लंग में तीन लोब है, लेफ्ट साइड में दो लोब है।
डबल निमोनिया, जी
अगर मल्टीपल लोब इन्वॉल्व होते हैं हम उसको मल्टीलोबर निमोनिया बोलते हैं।
जी। तो आपने बखूब बताया कि बच्चों में जो है निमोनिया है उसमें जो सांस की गत है वो एक बहुत ही बड़ा पैरामीटर है। आपको लगता है उसमें टेकिपनिया या सांस की गत ज़्यादा बढ़ रही है, आप कुछ और भी इसमें जोड़ना चाहेंगे?
एक और भी, हाँ। यस, इसमें मैं इम्पोर्टेंट पॉइंट बताना चाहता हूँ। हमने क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज जो हम हमेशा ही स्मोकिंग से रिलेट करते थे, बट इसकी भी बहुत सारी रीज़न होते हैं। Indoor air pollution, outdoor air pollution एक इम्पॉर्टेंट रीज़न होता है। अगर बच्चों में बार बार निमोनिया हो रहा है ना, तो ये निमोनिया बच्चों की लंग की ग्रोथ को इम्पेयर कर सकता है and the child will be at high risk of developing COPD in the future.
जी
तो any condition which is impairing lung growth in the childhood, be it pneumonia और कुछ भी हो सकता है, तो इसलिए निमोनिया को प्रिवेंट करना बच्चों में बहुत ज़रूरी है। इन्फ्लुएंजा वैक्सीन की एक और इम्पॉर्टेंट रोल है बच्चों में, मैं इस पॉइंट में बताना चाहता हूँ। जैसा किसी को वजह से कोई बच्चा को जैसा डॉक्टर ने एस्पिरिन प्रिस्क्राइब किया, एस्पिरिन के साथ अगर इन्फ्लुएंजा हुआ तो एक खतरनाक सिंड्रोम होते हैं, रेइस सिंड्रोम, उसको प्रिवेंट करने के लिए बच्चे, अनदर रीजन जिस वजह से बच्चों को इन्फ्लुएंजा वैक्सीन लगाना चाहिए।
जी। जी।
बट अभी तक जितने स्टडी है सिक्स, सिक्स मंथ के नीचे इन्फेंट की कोई सेफ्ट अभी ट्रायल नहीं आया इन्फ्लुएंजा वैक्सीन की।
जी। तो डॉक्टर सरकार जी, जिस तरह का सर्दियों का मौसम अब आने वाला है आगे, तो आप अपने आप को क्या ये ठंड भी एक कारण बन सकता है निमोनिया का डायरेक्टली? आपने बताया कि इनडायरेक्टली ओवरक्राउडिंग होगा या फिर वो आपको इस तरह की जो वायरल इन्फेक्शन ज़्यादा होती, तो अगर डायरेक्टली बात करें तो एक्सपोजर से अपने आप को कैसे बचाना है और साथ में ठंड का क्या लंग्स पे प्रभाव पड़ सकता है, क्या सीवियरिटी निमोनिया की ज़्यादा हो सकती है नहीं?
हम विंटर में ये तो नोन फैक्ट बहुत सालों से है, विंटर की time pneumonia, bronchitis, upper respiratory infection सारी कॉमन होते, हर कंट्री में विंटर में ज़्यादा फ्रिक्वेंटली मिलते। बिकॉज आपको पहले ही बताया था जब वायरस जो एरोसोल होते उसकी स्टेबिलिटी ईयर में बेटर हो जाते विंटर सीजन में। तो एक रीज़न ये है जब कि विंटर में इन्फेक्शन की रेट ज़्यादा होते। सेकेंड रीज़न होते विंटर में बॉडी इम्यूनिटी भी कम हो जाते, ये भी एक रीज़न होते। तो ये सारी फैक्टर प्रोबेबली एक्ट करते और हम पॉल्यूशन को ओवरलुक नहीं कर सकते है। पॉल्यूशन मेजर फैक्टर है।
पॉल्यूशन की रोल इन्फेक्शन के साथ एलर्जी एलर्जिक डिजीज़ के साथ डेफिनेटली लिंक्ड है। एलर्जिक डिजीज़ भी ज़्यादा होते हैं, इन्फेक्शन भी ज़्यादा होते पॉल्यूशन में।
तो आपने बताया कि कोई भी जैसे वायरल फ्लू लाइक सिम्टम्स हो तो उसको सिर्फ आपने उसको वॉच करना है। अगर आपको लगता है कि चार पाँच दिनों से ज़्यादा अगर वो सिविरिटी उग्र हो रही है, सिविरिटी बढ़ रही है और साथ ही में उसके साथ अनकंट्रोल्ड फीवर है या कॉफ आ रहा है, कॉफ में आपने जिस तरह से बताया कि उसका कलर चेंज हो रहा है या अगर कोई ब्लड भी कॉफ में आ रहा है, तो उसके अलावा अगर कोई और लक्षण है, जैसे कई बार कंफ्यूजन भी देखा जाता है, चेस्ट में आपको लगता है कि चेस्ट डिस्कम्फर्ट भी हो रहा है, तो उस टाइम आपको जल्द से जल्द डॉक्टरी परामर्श लेना है, क्योंकि हो सकता है कि निमोनिया का कारण कुछ और भी रह सकता है।
हाँ। हम्म।
तो जिस तरह से हम टीबी ट्यूबरक्लोसिस की बात करते हैं और साथ ही में हम जैसे एडवांस एज में कोई स्मोकर है उसमें हम मेलिग्नेंसी भी कई बार बात करते हैं, तो ये जो अगर मेलिग्नेंसी या ट्यूबरक्लोसिस जैसा अगर कोई लक्षण निमोनिया में आ रहा है तो उसमें क्या-क्या सिम्टम्स हो सकते हैं और क्या-क्या चीज अलार्मिंग हो सकती है?
हमारे देश में टीबी हमेशा ही सोचना चाहिए। यूजुअली आप नेशनल प्रोग्राम की गाइडलाइन के हिसाब से चलेंगे तो नॉर्मल बॉडी इम्यूनिटी ठीक है, यूजुअली उसमें टू वीक्स की काफ होना चाहिए, night sweats, fever, weight loss ये सब होना चाहिए। चेस्ट एक्सरे में कैविटी अगर है आपको सस्पिशन ज़्यादा होना चाहिए। कॉन्टैक्ट हिस्ट्री आपको देखना चाहिए, पेशेंट की घर में किसी को ट्यूबरक्लोसिस है कि नहीं, हिमोप्टिसिस हो सकता है इसमें। सेकेंड आपने पूछा था कि किस किस मेडिकल कंडीशन में दिखाना, इमीडिएटली डॉक्टर्स की एडवाइस लेना चाहिए। कुछ सिम्टम होते वो रेड फ्लैग साइन सिम्टम बोल सकता हूँ, जैसा पेशेंट अनकॉन्शियस हो गया, पेशेंट को फीवर परसिस्टेंट फाइव डेज हो गया, फीवर ठीक नहीं हो रहा है, पेशेंट को टैकीपनिया उसको बोलते हैं रेस्पिरेटरी रेट ज़्यादा, सांस फूल रहा है, ब्रीदिंग डिफिकल्टी हो रहा है, हेवीनेस हो रहा है चेस्ट में, तो पेशेंट की ब्लड प्रेशर फॉल हो रहा है, सैचुरेशन फॉल हो रहा है, ये सब लक्षण अगर देखा गया तो इमीडिएटली डॉक्टर की एडवाइस लेना चाहिए।
जी। जी।
इस पॉइंट में एक चीज़ बताना चाहते हैं, जब न्यूमोनिया की जो नॉन सिम्टम होते हैं, फीवर, चिल्स, काफ, एक्सपेक्ट बलगम आना, ये सब तो होते, बट एल्डरली में हम ये ना सोचे जे टिपिकल ऐसे ही सिम्टम लेके आएंगे।
जी।
देखा गया जब पेशेंट, एल्डरली पेशेंट न्यूमोनिया हुआ, पेशेंट अनकॉन्शियस स्टेट में इमरजेंसी में आया, तो आप ये सोच सकते हो सकता है कोई सीएनएस कंडीशन है, एक्चुअली उनको न्यूमोनिया है, बट न्यूमोनिया के टिपिकल सिम्टम नहीं होते। जैसा कोई एल्डरली पेशेंट को हार्ट डिजीज है, हार्ट फेलियर है, नोन केस है, उनको न्यूमोनिया की बात वो न्यूमोनिया सिम्टम लेके नहीं आएंगे, उनको हार्ट फेलियर ज़्यादा होके आ सकता है। तो हमें डॉक्टर को थोड़ा सा इसके बारे में सोचना चाहिए जो एल्डरली में टिपिकल निमोनिया की सिम्टम नहीं भी हो सकता है। सिमिलरली बॉडी इम्यूनिटी अगर कम होगा उसमें फीवर वगैरह नहीं भी आ सकता है, निमोनिया हो सकता है बट फीवर वगैरह नहीं आ सकता है।
नहीं आ
तो हमारी देश में आपने सही पूछा, ये हमारी देश में टीबी एंडेमिक है, तो हमें टीबी की एक डिफरेंशियल डायग्नोसिस में हमेशा ही सोचना चाहिए। कुछ हमने पॉइंट्स आपको बताया।
जी, तो आपने जैसे बताया कि उसमें बलगम भी आ सकता है, बलगम में खून भी आ सकता है, टिपिकल प्रेजेंटेशन आपने बताया कि कुछ हटकर भी हो सकते हैं। आपकी जो मनोवृत्ति है या आपका जो अपर स्टोरी, जो आपका मेंटल कंफ्यूजन हो सकता है उसमें, और साथ ही में आपको उसके साथ साथ बुखार ना भी आना, कई बार ये भी लगता है कि बुखार कम होना, तो उस तरह के भी अगर कोई लक्षण आ रहे हैं तो आपको बिल्कुल भी लापरवाही नहीं बरतनी है।
यस, बुखार नहीं भी आना।
आपको तुरंत डॉक्टरी परामर्श लेके अपना इन्वेस्टिगेशन जो भी करवाना है उसे तुरंत करवाना है। और साथ ही में जैसे आप बता रहे हैं पाँच दिन से ज़्यादा का फीवर अनकंट्रोल्ड, और साथ ही में बलगम का पीलापन, तो बलगम की जांच भी बहुत महत्वपूर्ण बनती है। तो डॉक्टर सरकार जी, जिस तरह से ट्यूबरक्लोसिस, अब हम ये दावा करते हैं कि ट्यूबरक्लोसिस ऑलमोस्ट अब हमारे पूरे कंट्री में ही काफ़ी इंसिडेंसेस के कम है, पर पर्वतीय और पहाड़ी क्षेत्रों की अगर बात करते हैं तो अभी भी ट्यूबरक्लोसिस जो है, आपके अनुभव से और आप क्योंकि इसी डिपार्टमेंट के विशेषज्ञ हैं, तो आपको क्या लगता है कि अभी भी ये ट्यूबरक्लोसिस का इंसिडेंस ज़्यादा है हमारे लिए?
हमारी डिटेक्शन रेट यहाँ ज़्यादा है, उसकी एक रीज़न मैं ही सोचता हूँ जो हमारी हेल्थ केयर सिस्टम बहुत अच्छा है, तो पेशेंट की अर्ली डायग्नोसिस, अर्ली डिटेक्शन होते। बट एक चीज़, एक चीज़ है जो स्टार हमारी प्री स्टडी में मिला, हमारे यहाँ मोर्टालिटी भी ज़्यादा है, तो अभी भी पेशेंट आते बहुत एडवांस डिजीज़ में आ रहे।
जी
तो हमारी देश में जो टीबी प्रिवेलेंस सर्वे हुआ था उसमें मोर देन 60% टाइम देखा गया जो पेशेंट ने हेल्थ केयर की असिस्टेंट लेने में काफ़ी लेट किया।
जी।
तो इसकी, इसके लिए हमें इंफॉर्मेशन एजुकेशन सिस्टम को यूज़ करना है, पेशेंट की अवेयरनेस बढ़ाना है, एंड ये सिर्फ सिटी में नहीं, एक गांव के अंदर तक हमें इसको ले जाना है, वो हो भी रहा है काम।
जी, तो डॉक्टर सरकार जी, एक और बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है आपसे पूछना बहुत ही अनिवार्य बन जाता है। जिस तरह से कार्डियोलॉजिस्ट बोलते हैं कि हमारी कार्डिक डाइट है, डैश डाइट है, रीनल वाले बोलते हैं रीनल डाइट है, और हेपेटिक डाइट के लिवर वाले बोलते हैं, आपकी भी कुछ इस तरह से जो पल्मोनरी मेडिसिन वाले हैं, आपको भी लगता है कोई लंग डाइट होनी चाहिए इस तरह से जिससे आपके फेफड़े स्वस्थ रहें?
डाइट तो हेल्दी बैलेंस डाइट होना चाहिए, बट हमारी जो क्रॉनिक लंग डिजीज पेशेंट होते, बहुत टाइम देखा गया जो उनकी सिस्टमिक इन्फ्लामेशन बस सूजीज बोलते, उससे बॉडी की मसल लॉस हो जाते, बॉडी पेशेंट की जो बीएमआई बोलते, बॉडी वेट भी कम हो जाते, बीएमआई भी कम हो जाते। तो बीएमआई कम होना हार्ट डिजीज में ज़्यादा बीएमआई खतरनाक होते, बट हमारी लंग डिजीज में बीएमआई फॉल होना खतरनाक होते।
जी।
हमारी देश में जो स्टडी हुआ टीबी की इन रिस्क फैक्टर, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट रिस्क फैक्टर आया अंडर न्यूट्रिशन।
जी।
सो हमने पेशेंट को प्रोटीन रिच डाइट एडवाइस करते, जो सीओपीडी पेशेंट जिनकी बीएमआई लो है, हम उनमें प्रोटीन रिच डाइट एडवाइस करते यूजुअली.
तो मतलब आपके कहने का तात्पर्य यह है कि अगर लंग को आपको मजबूत करना है, उसको स्वस्थ सक्षम बनाना है ऐसी ऐसी परिस्थितियों से जूझने के लिए, तो आपकी जो डाइट है वो उसको बैलेंस्ड होनी चाहिए और साथ में healthy and protein rich.
Normally balance healthy diet, but अगर बीएमआई फॉल हो रहा है पेशेंट की, देन हमें प्रोटीन रिच डाइट यूज करना चाहिए।
जी डॉक्टर सरकार जी, समय का अभाव है, आज आप हमारे इस कार्यक्रम में आए और बहुत महत्वपूर्ण जानकारी हमारे दर्शकों से साझा कर उन्हें लाभान्वित किया, तो मैं तमाम दर्शकों की ओर से आपका धन्यवाद करता हूं। तो दर्शकों, ये थे प्रोफेसर मलय सरकार जी, जो कि एक पल्मोनरी मेडिसिन डिपार्टमेंट में एक विशेषज्ञ हैं। इनकी दी हुई जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी, आपको इससे लाभ मिलेगा। साथ ही में आज इस कार्यक्रम को यहीं समाप्त करने की आपसे अनुमति चाहेंगे। अगली बार फिर उपस्थित होंगे एक नई समस्या और एक नए विशेषज्ञ के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार।
नमस्कार।